आप एक्ट्यूप्रेशर के मामला पर देखेंगे बहुत सारी यह रिंग है अंगूठी है जो कैसे यूज करना है और एक्ट्यूप्रेशर के कौन से पॉइंट इस्टूबेट होने वाले है इसके बारे में मैं बताने वाला हूं मैंने यह उठाया यह अलगलग कॉलेटी व सब्सक्राइब है जिसमें कोर्स्पेंडेंस पॉइंट बोले जाते हैं और आयोधिक एक्ट्यूप्रेशर में भी फिंगर्स के अंदर पावर पॉइंट से बोड़ी को मल्पूत रखने के लिए तो वह पॉइंट इस्टूप्रेट आज के समयां करने पाता है यह बहुत क्यां हम आज दो दूबर करना है जिसका रूप्र पारट है यहां पर प्रेशर आरा थैंट धृक्त द द्रूंकर हो रहा है जैसा कि नहीं से बोलता रहता ऊ-णि यहां भूती जाने से बोड़ी के अंदर से रिपेरियं होती है और बोडी अपना blood saturation को normal करने की तरफ आगे बढ़ जाता है अच्छा करना कैसे है simple एक जगा पर करके रखना नहीं है ऐसे रखना नहीं है क्योंकि आपको बहुत ऐसे कड़क दबाएगा तो महाँ पर खुन जम सकता है आपको ऐसे up-down roll करना है कितना टाइम करना है कभी भी करना है जगाना खाने के बाग दो कंटे तक नहीं करना है बाकि आप ऐसे up-down अंदर बार अंदर बार अप-down roll करना है simple और कोई भी अंगुली में करिए तो यह तो है एक principle दूसरा एक और principle आता है जिसमें इंसेक पॉइंट बोड़े जाते हैं आपकी अंगुली में पूरा बोड़ी पूरी अंगुली में पॉइंट पूरा बोड़ी है तो ऐसे roll करेंगे पूरा अप-डाउन और यह कुछ नहीं ज्यादा बड़ा फर्क साइट चोटी बड़ी है बच्चों के लिए लेडिस के लिए और कंदर का तो फिक है अपने जो अच्छा लगे शूटे बल और क्वालिटी बजबूती की अनुसार उसकी रेट रहती है यह अंदेरी मूमे में मिलने वाली आपको बहुत प्राइटी बर्कू हम खुद ही बनाते हैं इसको यह अंगुली का मैंने जो बता है यह अभी आपको एक रिंग बता रहा हूं रिंग जैसा है हापकी मसाज करने का एक्यू प्रेशर सूजोग पदती भी बोला जाता है इसको यह आपके प्रतिबीम के अंदर होते हैं रिफ्लेक्स में दू और एक हाथ में देखते हैं सूजोग पदती में जिसमें प्रस्पंडेंस पॉइंट बोला जाता है आयूबीक एक्यूब्रेशर में भी वैसे ही सूजोग के जैसे कुछ पॉइंट होते हैं उनको पॉइंट को कर दो